घनाभ का पृष्ठीय और आकाशीय विकर्ण, फेस एंड स्पेस डायगोनल। यदि हम पुट्ठे के डिब्बे को देखेंगे तो पाएँगे कि विकर्ण दो प्रकार के हैं, एक डिब्बे के पृष्ठ पर तथा दूसरा पूरे घनाभ में है। जो विकर्ण डिब्बे के पृष्ठ पर बनते हैं वे पृष्ठीय विकर्ण कहलाते हैं और जो विकर्ण पूरे डिब्बे अर्थात त्रिविमीय आकृति में बनते हैं वे घनाभ के विकर्ण कहलाते हैं। ज्यामिति में घन या घनाभ का पृष्ठीय विकर्ण एक ही पृष्ठ के शीर्षों को तथा घनाभ का विकर्ण अलग-अलग पृष्ठों को मिलाने वाला रेखाखंड होता है। दिए गए घनाभ आकृति 10 में ए एच घनाभ का विकर्ण तथा ए सी पृष्ठीय विकर्ण है। हम घन या घनाभ के कुल 16 विकर्ण प्राप्त कर सकते हैं, जिसमें 12 पृष्ठीय विकर्ण तथा 4 घन और घनाभ के विकर्ण हैं। पेज नंबर 351 करके देखें। पहला, अपनी कॉपी पर एक घन और घनाभ बनाइए और इनके विकर्णों के नाम लिखिए। घन और घनाभ के पृष्ठीय तथा घन और घनाभ के विकर्णों की संख्या गिनकर अलग-अलग लिखिए। घन एवं घनाभ के विकर्णों की लंबाई पता करना। Finding out the diagonal of cube and cuboid. घनाभ क्यूबॉइड। किसी कमरे में कमरे की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई से भी अधिक लंबाई के बांस को रखना है। यदि हमें कमरे की लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई और बांस की लंबाई पता हो, तब यह कैसे जान पाएँगे कि वह बांस कमरे में रखा जा सकेगा या नहीं? या हम कैसे बताएँ कि अधिकतम कितनी लंबाई का बांस कमरे के भीतर रखा जा सकेगा? यानी किसी घनाभ के आकार के डिब्बों में अधिकतम कितनी लंबाई की छड़ी, पेंसिल या लकड़ी का टुकड़ा रखा जा सकता है। यह पता करने के लिए हमें घनाभ की लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई और उसके आकाशीय विकर्ण के संबंध को जानना होगा। हम घनाभ और घनाभ के पृष्ठीय विकर्ण तथा घन या घनाभ के विकर्णों के बारे में जान चुके हैं। अब हम यह जानेंगे कि यदि घनाभ की भुजाएँ दी गई हों तो उनके पृष्ठीय विकर्ण तथा घनाभ के विकर्णों की लंबाई की गणना कैसे करें। पृष्ठीय विकर्ण, फेस डायगोनल। पृष्ठीय विकर्ण की लंबाई कैसे ज्ञात करेंगे? हम जानते हैं कि त्रिभुज ADC एक समकोण त्रिभुज है, जहाँ AD बराबर A इकाई और DC बराबर C इकाई है। इसलिए बोधायन पाइथागोरस प्रमेय से हम पाते हैं कि AC बराबर वर्गमूल AD का वर्ग धन DC का वर्ग, D1 बराबर वर्गमूल A वर्ग धन C वर्ग। अतः पृष्ठीय विकर्ण AC की लंबाई बराबर वर्गमूल A वर्ग धन C वर्ग इकाई।
इसी प्रकार हम पृष्ठीय विकर्ण AE और AG ज्ञात कर सकते हैं। AE बराबर D2 बराबर वर्गमूल में A वर्ग धन B वर्ग। AG बराबर D3 बराबर वर्गमूल में B वर्ग धन C वर्ग इकाई। अतः ऐसे घनाभ जिसकी तीनों भुजाएँ अलग अलग लंबाई की हैं, में तीन अलग अलग लंबाई के पृष्ठ विकर्ण होते हैं। घनाभ का विकर्ण। दिए गए घनाभ आकृति 11 की भुजाएँ ए इकाई, बी इकाई और सी इकाई हैं। ए एच घनाभ का एक विकर्ण है। हम घनाभ के विकर्ण ए एच की लंबाई की गणना कैसे करेंगे? आकृति 11 में ए ई एक पृष्ठीय विकर्ण है और इसकी लंबाई वर्गमूल में ए वर्ग धन बी वर्ग इकाई होगी। त्रिभुज ए ई एच एक समकोण त्रिभुज है। आकृति 12 हम बोधायन पाइथागोरस प्रमेय से घनाभ का विकर्ण ए एच की लंबाई ज्ञात कर सकते हैं। ए एच बराबर वर्गमूल में ए ई का वर्ग धन ई एच का वर्ग बराबर वर्गमूल में कोष्टक में ए का वर्ग धन बी का वर्ग कोष्टक बंद धन सी का वर्ग बराबर वर्गमूल में ए का वर्ग धन बी का वर्ग धन सी का वर्ग। इसलिए घनाभ के विकर्ण ए एच की लंबाई बराबर वर्गमूल में ए का वर्ग धन बी का वर्ग धन सी का वर्ग इकाई। अतः घनाभ के आकाशीय विकर्ण की लंबाई बराबर वर्गमूल में लंबाई का वर्ग धन चौड़ाई का वर्ग धन ऊंचाई का वर्ग इकाई। क्या अन्य तीन आकाशीय विकर्ण की लंबाई भी इतनी ही है? यह विकर्ण पहचाने। विकर्ण है, आप ज्ञात कर सकते हैं। बोधायन पाइथागोरस प्रमेय का उपयोग करके पता करें। घन, क्यूब। यदि घन की भुजा ए इकाई हो तो घन के पृष्ठीय विकर्ण की लंबाई बराबर ए का वर्ग धन ए का वर्ग वर्गमूल में। ए का वर्ग धन ए का वर्ग पूरे का वर्गमूल बराबर वर्गमूल दो ए वर्ग बराबर ए गुणित वर्गमूल दो इकाई। घन के सभी पृष्ठीय विकर्ण एक ही लंबाई के हैं। घन का आकाशीय विकर्ण बराबर ए का वर्ग धन ए का वर्ग धन ए का वर्ग पूरे का वर्गमूल बराबर वर्गमूल में तीन ए का वर्ग बराबर ए गुणित वर्गमूल तीन इकाई।